नमस्कार मित्रों, जैसा कि आज दिनांक 24 दो 2023 यानी 24 फरवरी 2023 को दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय गोरखपुर के बीएड थर्ड सेमेस्टर एग्जामिनेशन 2022-23 के अंतर्गत ग्रुप बी के तीन सब्जेक्ट जो हैं उनके पेपर हुए हैं। पहला पेपर था EDUBED 112B1 BIOLOGICAL SCIENCE, दूसरा था EDUBED 112B2 ECONOMICS और तीसरा सब्जेक्ट था EDUBED 112B3 ART AND HANDICRAFT, जो C B C S, C B C S mode में परीक्षाएं हो रही हैं। पेपर आईडी आप देख रहे हैं 8748 था। तो आइए आज हम लोग सर्वप्रथम EDUBED 112B1 BIOLOGICAL SCIENCE के आंसर की को देखें। आइए बिना देर किए शुरू करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था आपसे, इकाई पाठ्य योजना को सर्वप्रथम परिभाषित किया था। सही ऑप्शन इसका होगा ऑप्शन बी मॉरिसन ने। दूसरा प्रश्न पूछा गया था आपसे, निम्नलिखित में से कौन सा व्याख्या कौशल का घटक नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वह होगा ऑप्शन सी विद्यार्थियों का उत्साहवर्धन। प्रश्न संख्या तीन पूछा गया था, खोजपूर्ण कौशल के घटक हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। और रिपीटेड प्रश्न बार बार पूछा जाता है, पूछा है। देखिए चौथा प्रश्न जो पूछा है, खोज विधि के जन्मदाता हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए एडवर्ड आर्मस्ट्रांग। अगले प्रश्न को देखें, प्रश्न संख्या पाँच पूछा गया था आपसे, बैक्टीरियोफेज विषाणु का पता लगाया था। सही आंसर है ऑप्शन ए ट्वार्ट तथा हेरिल ने। प्रश्न संख्या छः पूछा गया था आपसे, समस्या समाधान में संप्रत्यय का निर्माण तथा अधिगम का आविष्कार सम्मिलित है, यह परिभाषा दी है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, बी आशुबेल ने। प्रश्न संख्या सातवां है, ये भी रिपीटेड प्रश्न है, पिछली बार पूछा गया था। ब्लूम तथा अन्य ने ज्ञानात्मक पक्ष का वर्गीकरण प्रस्तुत किया। सही आंसर है ऑप्शन बी 1956 में। प्रश्न संख्या आठ पूछा गया था, बोध का अर्थ है किसी वस्तु के अर्थ ग्रहण करने की क्षमता, यह कथन है। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए सत्य है। प्रश्न संख्या नौ पूछा गया था आपसे, सिम्पसन ने किस पक्ष का वर्गीकरण प्रस्तुत किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी क्रियात्मक पक्ष का। प्रश्न संख्या दस पूछा गया था, मापन का प्रयोग सामान्यतः किसके जांच के संदर्भ में किया जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन बी अभिवृत्ति। प्रश्न संख्या ग्यारह पूछा गया था, मौखिक व प्रयोगात्मक परीक्षा लिखित परीक्षा की होती है। सही उत्तर है ऑप्शन ए पूरक। प्रश्न संख्या बारह पूछा गया था, दृश्य श्रव्य सामग्री का उदाहरण है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए वीडियो प्रस्तुतिकरण। प्रश्न संख्या तेरह पूछा गया था, स्वनिर्मित उपकरण वे हैं, जिसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी व्यर्थ वस्तुओं से निर्मित होते हैं। प्रश्न संख्या चौदह पूछा गया था, अप्रेक्षित सामग्री है। चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, सही ऑप्शन का चयन करें तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी बी और सी दोनों। प्रश्न संख्या पंद्रह पूछा गया था, सर्वाधिक प्रभावशाली शिक्षण सामग्री है। सही उत्तर है ऑप्शन सी प्रत्यक्ष अनुभव। प्रश्न संख्या सोलह पूछा गया था आपसे, सहायक सामग्री का सर्वाधिक प्रयोग किया जा सकता है, तो जो सोलह नंबर प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वह होगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या सत्रह पूछा गया था, कौन सा अप्रे अप्रक्षेपित माध्यम का उदाहरण नहीं है, तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वह होगा ऑप्शन सी चार्ट। प्रश्न संख्या अट्ठारह पूछा गया था कि शिक्षण की प्रायोजना विधि का प्रतिपादन किया था, ये भी रिपीटेड प्रश्न है, सही उत्तर होगा ऑप्शन सी किलपैट्रिक ने। प्रश्न संख्या उन्नीस पूछा गया था, प्रदर्शन विधि में छात्र रहते हैं, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी प्रदर्शन में सहायक। प्रश्न संख्या बीस स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, आप देख रहे हैं साथ ही में N C E R T के अनुसार सूक्ष्म शिक्षण कक्षा में छात्रों की संख्या होती है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी पाँच से दस। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या इक्कीस पूछा गया था आपसे कि जीव विज्ञान शिक्षण में सहसंबंध की आवश्यकता होती है। इन चार ऑप्शन से सही ऑप्शन जो होगा वह होगा ऑप्शन डी इन सभी की। अगले प्रश्न बाईस नंबर प्रश्न पूछा गया था, जीव विज्ञान संग्रहालय में अध्ययन किया जाता है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए जीव अवशेष। प्रश्न संख्या तेईस पूछा गया था, मेढक रखते हैं, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी टेरेरियम में। प्रश्न संख्या चौबीस पूछा गया था, पाठ्य पुस्तकें शिक्षण में सहायक होती हैं, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी सामूहिक। प्रश्न संख्या पच्चीस पूछा गया था, जीव विज्ञान का पाठ्यक्रम होना चाहिए। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। प्रश्न संख्या 26 पूछा गया था, आसान प्रश्न था, मधुमक्खी पालन निम्न में से किसके अंतर्गत आता है? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी एपीकल्चर। प्रश्न संख्या 27 पूछा गया था, ये भी रिपीटेड प्रश्न था कि करिकुलम शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? सही उत्तर है ऑप्शन ए लैटिन। प्रश्न संख्या 28 पूछा गया था, इंडियन बोटैनिकल सोसाइटी की स्थापना की थी, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी बीरबल साहनी। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 29 पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा प्रस्तावना कौशल का घटक नहीं है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए संकेत देना, यह प्रस्तावना कौशल का घटक नहीं है। प्रश्न संख्या 30 पूछा गया था, प्राण फार्मिंग विशेषज्ञ के कार्य के अंतर्गत निम्न में से किसको सम्मिलित किया जाता है? इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है सी उपयुक्त दोनों ए और बी। प्रश्न संख्या 31 पूछा गया था, शिक्षक को जानकारी होनी चाहिए, तो सही उत्तर होगा ऑप्शन डी इन सभी का। प्रश्न संख्या 32 पूछा गया था, ये भी रिपीटेड प्रश्न था कि 32 नंबर प्रश्न था, बायोलॉजी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वह होगा ऑप्शन ए ग्रीक से। प्रश्न संख्या 33 पूछा गया था, विषय वस्तु विश्लेषण की मैट्रिक्स प्रविधि के जन्मदाता है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए डेविस। प्रश्न संख्या 34 पूछा गया था, शिक्षक की भूमिका होती है, तो सही उत्तर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। प्रश्न संख्या 35 पूछा गया था, प्रसिद्ध पुस्तक ओरिजिन ऑफ स्पीसीज के लेखक हैं, तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए चार्ल्स डार्विन। प्रश्न संख्या 36 पूछा गया था, जैविक विज्ञान में वैज्ञानिक विधि का प्रथम चरण है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अवलोकन करना। अगला 37 नंबर प्रश्न पूछा गया था, इनमें से कौन सी जैविक विज्ञान शिक्षण में सहायक सामग्री नहीं है, तो इसका सही उत्तर जो होगा आपका 37 का वह होगा ए श्यामपट। प्रश्न संख्या 38 पूछा गया था, पाठ्ययोजना का केंद्र बिंदु निम्न में से कौन है? सही उत्तर है ऑप्शन सी, नहीं सॉरी ऑप्शन बी होगा यहाँ पे छात्र। प्रश्न संख्या 39 पूछा गया था आपसे, माइक्रोफोन सामग्री का उदाहरण है। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, माइक्रोफोन श्रव्य सामग्री का उदाहरण है। और अंतिम प्रश्न, प्रश्न संख्या चालीस आपसे पूछा गया था, विज्ञान क्लब का क्लब का संरक्षक कौन होता है? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, विज्ञान शिक्षक। तो मित्रों, इस BIOLOGICAL SCIENCE के 40 प्रश्नों का मैं सटीक आंसर देने का प्रयास किया हूं। अगर एक दो में त्रुटि हो तो आप कमेंट के माध्यम से हमें सूचित करिएगा। तो मित्रों, आप लोग अपने अन्य पेपर की तैयारी, आप लोगों का तो पेपर हो गया होगा, और फोर्थ सेमेस्टर से संबंधित पाठ्यक्रम को लेकर मैं वीडियो बनाऊंगा और आप लोग जो समस्या हो बताएं, उससे संबंधित मैं वीडियो बनाऊंगा। तो आप लोग चैनल को लाइक शेयर के माध्यम से अपना प्रेम और सहयोग देते रहें। तो मित्रों, आज इतना ही। आप अच्छे अंकों से पास हों, इसी शुभकामनाओं के साथ नमस्कार।